देखिए एक कॉन्सेप्ट आपको ये पता होना चाहिए, एक कॉन्सेप्ट तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आपके सामने कोई भी चतुर्भुज है, जैसे ये चतुर्भुज हो गया, ये आपका चतुर्भुज हो गया, इसमें ये वाला जो एक्सटीरियर एंगल है ये आपका एक्स, ठीक, और ये वाला जो एक्सटीरियर एंगल है ये आपका जो है वो कितना है, वाई डिग्री है, और ये अंदर वाला जो, ये अंदर वाला जो है ये आपका बी डिग्री है, और ये वाला जो अंदर वाला है ये आपका ए डिग्री है। तो आपको यहाँ से एक कॉन्सेप्ट याद रखना है क्या, कि ए प्लस बी जो होता है वो हमेशा बराबर होता है किसके, एक्स प्लस वाई। ये कॉन्सेप्ट आपको हमेशा अपने दिमाग में रखना है कि चतुर्भुज के ये मैंने एक्सटीरियर एंगल लिया है, ये मैंने एक्सटीरियर एंगल लिया है, और ये दोनों मैंने अंतः लिया है, दो मैंने अंतः लिया है और दो मैंने एक्सटीरियर लिया है, उनका सम हमेशा जो होता है वो क्या होता है, बराबर होता है। तो अब आप कहोगे सर ये कहाँ से आया है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये आया कहाँ से। मैं क्या करता हूँ, इसको मैं इसका एक डायगोनल खींच देता हूँ, ये डायगोनल खींच दिया मैंने। जब ये मैंने डायगोनल खींच दिया तो मैं ये मान के चलता हूँ, जब मैं ये मान के चलता हूँ कि जब मैंने डायगोनल खींच दिया तो ये वाला एंगल दो भागों में टूट गया होगा, ये होगा आपका ए वन और ये हो जाएगा आपका ए टू। ये वाला एंगल भी दो भागों में टूट गया होगा, ये हो जाएगा एक बी वन और ये हो जाएगा आपका एक बी टू। इतनी बात क्लियर है, कमेंट करके बताओ पहले। इतनी बात क्लियर है, कमेंट करके बताओ। अब आप इस ट्रायंगल को देखो, अगर ये इसका मैं नाम लिख दूं ए बी सी और डी, तो आप जो है यहां से ट्रायंगल देखो ए सी डी में, आप ए टी ए सी डी में देखोगे तो ये जो एक्स होगा, एक्स एक्स क्या होगा, तो क्या मैं यहां से लिख सकता हूं कि A one plus B one जो होगा वो एक्स के बराबर होगा, बोलो हाँ। ए वन और बी वन जो होगा वो एक्स के बराबर होगा, क्योंकि ट्रायंगल में आपको बताया गया था कि भैया किसी भी ट्रायंगल के दूर स्थित कोणों का योग के बराबर ये एक्सटीरियर एंगल होता है। अच्छा, इसी तरीके से आप देखो ट्रायंगल कौन सा, ए सी बी में देखो तो ए सी बी में जब देखोगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका A two plus B two बराबर क्या हो जाएगा वाई। और दोनों समीकरणों को अगर मैं ऐड कर दूं तो ये आ जाएगा, देखो ए वन और ए टू क्या मिल जाएगा, ए वन ए टू मिल जाएगा ए, तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, ए डिग्री। बी वन और बी टू क्या मिलेगा, बी वन और बी टू मिलके क्या बनेगा, बी डिग्री बनेगा, और बराबर में क्या आ जाएगा, एक्स प्लस वाई। तो आपको डायरेक्ट याद रखना है ये कॉन्सेप्ट। बताओ क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया है, इसे आपको याद रखना है, आपको इसको अपने नोट्स में नोट कर लेना है, ठीक है। अगला कॉन्सेप्ट मैं एक समझाता हूं आपको।
अगला एक कॉन्सेप्ट और होता है जिसे हम बोलते हैं कैंची कॉन्सेप्ट। क्या बोलते हैं? कैंची कॉन्सेप्ट बोलते हैं। और ये कैंची कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए, ये कैंची कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए, ठीक है, अच्छे से आपको आना चाहिए। कैंची कॉन्सेप्ट क्या होता है देखना जरा, तो हेडिंग लगा लीजिएगा यहाँ पर, क्या? कैंची कॉन्सेप्ट। कौन सा कॉन्सेप्ट है ये? कैंची कॉन्सेप्ट है। कैंची कॉन्सेप्ट कैसे है ये जरा समझो इसको। कैंची कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे तो कैंची बनानी पड़ेगी ना। दिख रहा है, कट तो नहीं रहा है? ये हो गया आपका कैंची कॉन्सेप्ट। समझिए जरा ध्यान से। अगर ये वाला एंगल आपका दिया है ए डिग्री, ये वाला एंगल आपका दिया है सी डिग्री और ये वाला एंगल आपका दिया है बी डिग्री। अगर ये वाला एंगल आपको बी डिग्री दिया है और ये जो एक्स, ये जो बाह्य एंगल है, देखिए हमने इसके तीन लिया है अंतःकोण, तीन अंतःकोण लिया है और हमने एक बाह्य कोण लिया है। तो यहाँ से आपको एक बात याद रखनी है, क्या बात याद रखनी है आपको? एक बात याद रखनी है कि ये जो एक्स होता है ना, एक्स, ये हमेशा A plus B plus C के बराबर होता है, A plus B plus C के बराबर होता है। बताओ समझ में आया कि नहीं? समझ में आया? आपको ये याद रखना है, ये आया कैसे है, मैं इसको प्रूफ कर दे रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। अब आप जानते हो कि ये क्वाड्रिलेटरल है और क्वाड्रिलेटरल में तीनों एंगल का जो सम, चारों एंगल का जो सम होता है वो कितना होता है? तो आप कहोगे सर 360 डिग्री होता है। चारों एंगल का सम कितना होता है? 360 डिग्री होता है। तो ये आपका ए है, ये आपका बी है, ये आपका सी है। तो क्या आप इस एंगल का मान बता सकते हो? आप कहोगे सर बिल्कुल बता सकते हैं। इस एंगल का जो मान होगा वो क्या होगा? वो होगा 360 minus A plus B plus का A plus B plus C होगा यहाँ पर। ये बात आपको समझ में आई कि नहीं आई बताओ, आई समझ में? अब ये दोनों जो होंगे वो बराबर होंगे, ये दोनों बराबर होंगे, ये एंगल और ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल दोनों बराबर होंगे कि नहीं बताओ? दोनों बराबर होंगे कि नहीं?
नहीं बराबर नहीं होंगे, सॉरी बराबर नहीं होंगे। हम ये कहना चाह रहे हैं कि तीनों, ये पूरा जो होगा वो 360 डिग्री होगा, ये कहने वाले थे हम, पूरा जो होगा वो 360 डिग्री होगा। तो अगर मैं 360 से इसको माइनस कर दूं तो ये वाला एंगल आ जाएगा, नहीं आ जाएगा? अगर मैं इसको 360 से माइनस कर दूं तो ये मेरा एंगल आ जाएगा, और जब इसको मैं माइनस करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, A plus B plus C, A plus B plus C मिलेगा। ठीक है, तो यहां से मुझे पता चल गया कि x बराबर क्या होता है, a plus B plus C होता है। ये प्रूफ हो गया है, आपको ये याद रखना है। अब कमेंट करके बताओ यहाँ तक क्लियर है, कमेंट करके बताओ यहाँ तक क्लियर है। ये वाला एंगल हमने निकाल लिया 360 minus A plus B plus C, तीनों के योग से घटा देंगे तो ये वाला एंगल आ जाएगा, और पूरा एंगल जो होगा वो 360 होगा। 360 से जब इसको मैं माइनस घटाऊंगा तो इसको मैं ऐसे लिख लूंगा 360 माइनस 360, और ये माइनस क्या बन जाएगा प्लस, और ये हो जाएगा a plus B plus C, तो ये कैंसिल हो जाएगा और ये बराबर आ जाएगा आपका x के, तो x बराबर हो गया a plus B plus C. अगर ये नहीं समझ में आया तो मैं इसको दूसरे तरीके से भी प्रूव कर देता हूँ। अगर ये आपको नहीं समझ में आया तो इसको मैं दूसरे तरीके से भी प्रूव कर देता हूँ, जरा ध्यान समझना। एक दूसरा तरीका भी मैं समझाता हूँ इसमें। देखिए, अगर मैं इस लाइन को थोड़ा आगे बढ़ा दूं, किस लाइन को, अगर मैं इस लाइन को थोड़ा सा आगे बढ़ा दूं, इस लाइन को अगर मैं ऐसे बढ़ा देता हूं, बढ़ा दिया इसको मैंने ऐसे, अगर इसको मैंने बढ़ा दिया तो आप मुझे बताओ, अगर इसको मैंने ऐसे बढ़ा दिया तो ये वाला एंगल कितना होगा, क्या आप मुझे बता सकते हो? ये वाला एंगल कितना होगा बताओ कमेंट करके, ये एंगल कितना होगा? तो अगर आप ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट ध्यान से देखें तो ये वाला जो एंगल होगा ना वो दूरस्थ एंगल के सम के बराबर होगा। मतलब इसको मैं कह सकता हूं कि ये ए प्लस बी के बराबर होगा।
ए प्लस बी के क्या होगा, बराबर होगा। अगर ये ए प्लस बी के बराबर है तो यहाँ तक क्लियर हुआ कि नहीं, ए प्लस बी के बराबर है। अब आप ये ट्रायंगल देखो, एक पॉइंट यहाँ ले लो, एक पॉइंट यहाँ ले लो और एक पॉइंट यहाँ ले लो, तो ये ए प्लस बी हो गया, ये हो गया आपका सी, और ये इस, इस ट्रायंगल का एक्सटर्नल एंगल है, ये भी हमने एक्सटर्नल एंगल से निकाला था, बाह्य कोण से निकाला था, और ये भी एक्सटर्नल एंगल है। तो ये जो एक्स की वैल्यू होगी क्या सी और इन, इन दोनों एंगल के योग पे डिपेंड होगी? तो आप कहोगे बिल्कुल सर, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, A plus B plus C, A plus B plus C आ जाएगी। बताओ क्लियर हुआ कि नहीं? अब तो क्लियर हो गया होगा, कैंची कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। कल की क्लास में हम इस पे सवाल करवाएंगे आपको। उम्मीद करते हैं कि आपको कैंची कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। कल की क्लास में हम इस पे सवाल करने वाले हैं, ठीक है। बढ़ें आगे, आगे बढ़ें, ऐसे या नो में बोलो। इसी में एक कॉन्सेप्ट आपको और समझा देते हैं, जब इतना तुम समझ ही गए हो तो एक कॉन्सेप्ट और समझ लो। अगर यही कैंची कॉन्सेप्ट में आपके सामने क्वेश्चन ऐसे आ जाए, देखिए मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि एक कॉन्सेप्ट आपका ऐसे आ जाए, देखो ऐसे कि ये वाला एंगल आपको दे दिया जाए, ये वाला एंगल आपको दे दिया जाए, और कंडीशन ये है कि अगर ये वाला जो कोण है, देखिए ध्यान से समझिएगा इस कॉन्सेप्ट को, मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ।
कि इसको मैं हटा देता हूँ, इसको मैं हटा देता हूँ, इसको मैं हटा देता हूँ। अगर ये जो लाइन है, अगर ये एंगल आपका अल्फा है तो ये भी अल्फा हो, अगर ये बीटा है तो ये भी बीटा हो, तो जो ये वाला एंगल होता है ना, ये वाला एंगल जो होता है, अगर इसको मैं एक्स डिग्री बोल देता हूँ और इसको मैं बोल देता हूँ बी डिग्री, क्या बोल देता हूँ बी, तो जो एक्स का मान आएगा वो हमेशा ए प्लस बी अपॉन में टू होता है। एक्स का जो मान आएगा वो हमेशा क्या आता है, A plus B upon two होता है। इस पे क्वेश्चन बने हुए हैं, कल की क्लास में आप देखोगे यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। कंडीशन समझ लीजिए कि ये एंगल बाइसेक्टर लाइन होनी चाहिए, ये एंगल और ये एंगल बराबर होना चाहिए, ये एंगल और ये एंगल बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पर जो आपका ये x का मान अगर आपसे पूछा जाएगा, इस वाले x का मान पूछा जाएगा, ये कोण पूछा जाएगा, तो ये इनके और इनके योग के हाफ के बराबर होता है। क्लियर हो गया सभी को? एस या नो लिखो। अगर क्लियर हो गया है तो एस या नो लिखो, फिर हम आगे बढ़ें। एस या नो लिखो। क्लियर हो गया। तो एक कॉन्सेप्ट की हम बात आपसे और करेंगे, और वो कॉन्सेप्ट क्या है ध्यान से सुनिएगा। वो कॉन्सेप्ट क्या है ध्यान से सुनिएगा। वो कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा है, जहां पे आपने नोट्स बनाया है वहीं पर आप इन सभी चीजों को नोट कर लीजिएगा। अगर आपके पास दो पैरेलल लाइन है, सुनिएगा ध्यान से मैं क्या बताने वाला हूं। अगर आपके पास दो पैरेलल लाइन है, जैसे ये दो पैरेलल लाइन है आपके पास है, ये दो पैरेलल लाइन है, और इसके बीच में ऐसे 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 और ऐसे लाइनें बनाई गई हैं, ठीक, ऐसे लाइनें बनाई गई हैं। तो अगर देखिए यहाँ पर एक एंगल ऐसे रोटेट हुआ है, ऐसे, एक ऐसे रोटेट हुआ है ऐसे, और ये भी ऐसे हुआ है इस साइड में, ये भी इस साइड में रोटेट हुआ है, और ये भी इस साइड में रोटेट हुआ है। और दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं तो ये वाला देखो ऐसे रोटेट हुआ है ऐसे, और ये वाला ऐसे रोटेट हुआ है। तो अगर मैं ये कह दूं कि ये जो एंगल बना है ये, ये आपका ए है, ये जो है आपका बी है और ये आपका सी है, ये आपका डी है और ये आपका ई है। तो यहाँ पे भी तो बना हुआ है ऐसे ऐसे बना हुआ है ना, और ये आपका क्या है, एफ है। इतनी बात समझ में आई? तो ऐसे केस में जो इधर को झुके हुए एंगल होते हैं उन सभी का योग जो इस साइड को झुके हुए एंगल होते हैं उन सभी के योग के बराबर होता है। मतलब मैं यहां से कह सकता हूं कि angle A, angle C, angle E बराबर होगा angle B plus angle D और प्लस एंगल एफ। बताओ ये पॉइंट समझ में आया क्या? ये पॉइंट समझ में आया क्या? बोलो, ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। मैं बताना ये चाह रहा हूं कि जो ये वाला एंगल है और जो ये वाला एंगल है और ये जो ए वाला एंगल, आप देख रहे हो सब इधर को झुके हुए हैं, सब इस साइड को झुके हुए हैं, इनका योग और जो इस साइड झुके हुए हैं उनका योग हमेशा क्या होता है, बराबर होता है। तो यहाँ से बी लेंगे, डी लेंगे और आपका लेंगे एफ। तो इनका योग हमेशा क्या होता है, बराबर होता है। कमेंट में एस लिखो। हम इन सवाल, इन थ्योरी का यूज कल की क्लास में करने वाले हैं और आज भी कुछ इनका यूज हम देखेंगे। इतनी बात अगर क्लियर हो गई है तो हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ेंगे तो हम एक कॉन्सेप्ट और जानेंगे। क्या नेक्स्ट कॉन्सेप्ट समझेंगे जरा। ये सारी चीज़ें हो सकता है आपकी क्लास में छूट गई हों क्योंकि हम कराने वाले थे, लेकिन वहाँ पे जो है आपको हम यहाँ समझाना चाहते हैं और कुछ नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हेडिंग लगा लो। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हम आपको समझाते हैं, सब कल की क्लास में हम सवालों पे यूज करने वाले हैं। ये हमारा है नेक्स्ट कॉन्सेप्ट। प्रीति गंगवार नमस्ते। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है इसका ध्यान दीजिएगा, मैं क्या समझाने वाला हूँ। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट बड़ा ज़बरदस्त है। ऐसे एक लाइन है और दूसरी लाइन ऐसे, ठीक, ये दो लाइनें हैं और इसको जो है कुछ लाइनें ऐसे काट रही हैं। एक लाइन ये हो गई, ये सेकंड क्लास है, फर्स्ट नहीं है। एक लाइन ये हो गई, एक लाइन आपकी ये हो गई और एक लाइन और ले लेते हैं। कितनी भी लाइनें हो सकती हैं। बताओ पहले फिगर क्लियर दिखाई दे रहा है? फिगर क्लियर दिखाई दे रहा है नहीं दिखाई दे रहा है बताओ। अब हम ये बताना चाह रहे हैं कि अगर आपका ये ए है, यहां से यहां तक ये आपका ए है, ये आपका बी है और ये आपका सी है।
ठीक। और इधर जो है आपका ये वाली जो लाइन है ये आपकी एक्स है और ये आपकी जो है ये वाई है और ये आपकी जो है वो जेड है। तो आपको याद ये रखना है, यहाँ पर देखो ये आपकी एल वन लाइन है, ये आपकी एल टू लाइन है, ये आपकी एल थ्री लाइन है और आपकी ये एल फोर लाइन है। तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर एल वन जो है वो एल टू और एल थ्री और एल फोर आल्स आर क्या पैरेलल, सभी क्या है पैरेलल है। अगर ऐसा किसी क्वेश्चन में आपको देखने को मिलता है तो आपको याद रखना है कि ए रेशियो बी रेशियो सी बराबर होता है एक्स रेशियो वाई और रेशियो जेड। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसे आपको याद रखना है। ए अनुपाते बी अनुपाते सी बराबर होगा एक्स अनुपाते वाई अनुपाते जेड। क्लियर। अब इसको मैं कैसे भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं, ये बात आपको पता होनी चाहिए। इधर मैं ए बटा में बी बराबर इधर मैं एक्स बटा में वाई लिख सकता हूं। अगर इधर मैं ए बटे में बी प्लस सी लिखना चाहता हूं तो इधर मैं x बटे में y प्लस जेड लिख सकता हूं। मतलब मैं कोई भी रिलेशन दोनों तरफ बराबर करके दिखा सकता हूं। बताओ समझ में आया यहाँ तक? ऐसे या नो बोलो, ऐसे या नो बोलो। कल की क्लास में आप देखोगे कि यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर यहाँ तक? ऐसे या नो लिखो। फिर हम एक कॉन्सेप्ट और जानेंगे, एक कॉन्सेप्ट हम और जानेंगे। ऐसे या नो लिखते रहो भैया। हाँ? यहाँ पे हेडिंग लगाओ नेक्स्ट कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमें समझना है और ये नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या होने वाला है, मज़ेदार होने वाला है, मस्त होने वाला है। अच्छा ये बताओ, यहाँ पे क्लास वाली फीलिंग आ रही नहीं आ रही है? रिया बताओ, यहाँ पर क्लास वाली फीलिंग आ रही कि हम लोग यहाँ मस्ती कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है?
ये अंतिम कॉन्सेप्ट देख लो, ठीक है रिया, ये कॉन्सेप्ट देख लो फिर रोकते हैं। थक गए हो? चलो एक लाइन और खींचते हैं। अगर थक गए हो तो वीडियो को स्किप कर दो, मैं सोच रहा था इसी में ख़त्म हो जाती है क्लास सीट तो सही रहता है, वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगा, आप बाद में देख लेना। हम बताना ये चाह रहे हैं कि ये आपका बिंदु जो है वो ए है, ये आपका बी है, ये आपका पी है और ये आपका क्यू है, ये आपका सी है और ये आपका डी है। तो यहाँ पर और ये जो रेशियो है, अभी हमने आपको समझाया क्या कि जो एपी का रेशियो होगा और जो पीसी का रेशियो होगा वो बराबर होगा, वो इक्वल होगा, किसके इक्वल होगा, वो होगा आपका बी क्यू और रेशियो क्यू डी के बराबर होगा, अभी आपको समझाया गया। और मैं इसको मान लेता हूं कि भैया ये आपका जो है ये आपका एम है और ये आपका एन है, ये आपका एन है और ये आपका क्या है, एम है। तो इसी के बराबर में मैं ऐसे भी तो दिखा सकता हूं कि भैया ये हो जाएगा M ratio N, M ratio N. तो आपसे यहाँ पर पूछेगा क्या एग्जामिनर, आपसे यहाँ पर एग्जामिनर पूछेगा कि बताओ पी क्यू का लेंथ कितना होगा। क्या पूछेगा आपसे? आपसे एग्जामिनर पूछेगा कि बताओ पी क्यू का लेंथ कितना होगा। तो आपको इसका मैं दूसरा ट्रिक बताऊंगा कब, जब सवाल आएगा आपके सामने तब, ठीक है। तो पी क्यू की लंबाई क्या होती है, और मैं ये मान लेता हूं कि इसकी जो लेंथ दी गई है ये आपकी ए है और इसकी जो लेंथ दी गई है ये आपकी बी है। तो जो पी क्यू की लंबाई आएगी, ध्यान से सुनना, पी क्यू की जो लंबाई आएगी वो आएगी बी इंटू एम, क्या आएगा, और जो ये आएगा ये हो जाएगा आपका ए इंटू एन। तो मैं लिख सकता हूँ पी क्यू बराबर हो जाएगा ए इंटू एन प्लस में क्या हो जाएगा बी अपॉन में एम और बटे में क्या हो जाएगा एम प्लस। ये आपकी पी क्यू की लंबाई है। इसको मैं एक जनरल मेथड से भी बताऊंगा, लेकिन जब हमारे पास सवाल आएगा तब।
जब हमारे पास सवाल आएगा तो इसको मैं जर्नल मेथड से भी बताऊंगा आपको। बताओ पी क्यू की लंबाई क्लियर हो गई। पी क्यू की लंबाई डिपेंड करेगी कि ए इंटू एन और प्लस में आपका बी इंटू एम और बराबर में क्या हो जाएगा आपका बटे में एम प्लस एन। तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट। अब इस पे हम जो है कल की क्लास में सवाल देखेंगे, ठीक है, कल की क्लास में हम लोग इस पे सवाल देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। और मेरा एक वीडियो रिकॉर्डेड बैच आपके लिए चल रहा है, आप अगर उसे अपने दोस्तों को दिलाना चाहें तो दे सकते हैं। ये बैच है 249 में पूरी math, पूरी रीजनिंग और पूरा आपका सिलेबस मिलेगा। तो चलिए फिर इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you, bye.